तो दोस्तो question है घुटन को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है ओप्स नेग्रेटर, ओप्सन बी सिफ्टर, ओप्सन सी विस्क या फिर ओप्सन डी सब्फूकेशन तो इस cancer करने के लिए आपको दी जाता है पांच सेकंड का समय तो इस cancer होगा ओप्सन डी सब्फूकेशन घुटन को अंग्रेजी में सब्फूकेशन कहा जाता है तो कि इससे पहले आपको इसका मेनिंग पता था comment box में ज़रूर बताएं और मेरे प्यारे साथियों आज के लाप के पास question first है मुरजानी को इंग्लिस में क्या कहा जाता है और वही question second है कद्दुकस को इंग्लिस में क्या कहा जाता है इन दोनों question का मेनिंग comment box में लेखना न भूलें तो दोस्तों अगर आप इनका मेनिंग नहीं जानते हैं और आप जानना चाहते हो कि इनका मेनिंग क्या होता है तो हम पूरी playlist कर लें डिसके रसन बॉक्स या फिर आई बटन में डार रहे है उस playlist को जरूर चेकर ले क्योंकि उस playlist में से कई सारी word है जो हमारी daily life में यूज ह होते हैं लेकिन हमें उनके मेनिंग इंग्लिस में पता यह नहीं होते तो उस playlist को जरूर चानल को सब्सक्राइब भी कर ले और बेलाइन को प्रसकाना ना भूले जिससे कि आपको आने वाली सब वीडियो की नोटिफिकेशन टाइन टाइम मिलती रहे हमारी मुलकाद होगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हल्पे बेटाई देखते रहिए और सीखते रहिए धन्यवाद